पहले तो Anil Deshmukh ने जो इस्तीफ़ा दिया वो उन्हें बहुत पहले दे देना चाहिए था, लेकिन जब उनको कोर्ट की तरफ से जब उन्हें आदेश आ गया इंक्वायरी का तो उन्होंने इस्तीफ़ा दिया। दूसरी चीज़, Maharashtra सरकार पे भी हमें ये मतलब दुख की बात है कि उन्हें इस्तीफ़ा देने से पहले उनको वहाँ से निकालना चाहिए था उनको, क्योंकि इस्तीफ़ा देना तो ऐसा है जैसे कि वो अच्छे इंसान है लेकिन उन्हें मजबूरी में इस्तीफ़ा दे दिया उन्होंने कि मेरे पर आरोप लग रहा है, ऐसा नहीं है। uddhav thackeray को उनका लेना चाहिए था इस्तीफ़ा, उन्हें निकालना चाहिए था मंत्रालय से, क्योंकि uddhav thackeray ने जिस तरह से बड़ा सॉफ्टली लिया इस बात को, उस पर कोई एक्शन नहीं लिया, कोई कार्रवाई नहीं करी। वहाँ पर अब देखें आप, कोई कोर्ट में जा रहा है, कोर्ट से हमें कहना पड़ रहा है कि भाई इस पर सीबीआई इंक्वायरी होनी चाहिए। आज जैसी सीबीआई इंक्वायरी के आदेश आते हैं तो आप इस्तीफा दे देते हो। अगर आप में ज़रा से भी मतलब एक शर्म लिहाज होती है, आप पहले दिन इस्तीफा देते हैं, आप बोलते हैं नहीं मैं मैंने कोई गलत काम नहीं करा, आप पहले इंक्वायरी कराइए और जिस दिन मुझे लगेगा कि मैं मतलब क्लीन चिट मिल जाएगी उस वक्त मैं दोबारा शपथ लूँगा। और
अब भी Maharashtra में आप ज़्यादा से ज़्यादा काम आपका Maharashtra में है और Maharashtra में जिस तरीके की चीज़ें देखी जा रही हैं, अब वहाँ के जो गृह मंत्री हैं उन्होंने आज इस्तीफा दे दिया है, पर बात यह है कि जिस तरीके के हालात बने हुए हैं, वहाँ के जो लोग हैं उनकी तरफ से ये भी कहना है कि uddhav thackeray कब इस्तीफा देंगे। अब
देखिए, बिल्कुल पहले तो Anil Deshmukh ने जो इस्तीफ़ा दिया वो उन्हें बहुत पहले दे देना चाहिए था, लेकिन जब उनको कोर्ट की तरफ से जब उन्हें आदेश आ गया इंक्वायरी का तो उन्होंने इस्तीफ़ा दिया। दूसरी चीज़, Maharashtra सरकार पे भी हमें ये मतलब दुख की बात है कि उन्हें इस्तीफ़ा देने से पहले उनको वहाँ से निकालना चाहिए था उनको, क्योंकि इस्तीफ़ा देना तो ऐसा है जैसे कि वो अच्छे इंसान है लेकिन उन्हें मजबूरी में इस्तीफ़ा दे दिया उन्होंने कि मेरे पर आरोप लग रहा है, ऐसा नहीं है। uddhav thackeray को उनका लेना चाहिए था इस्तीफ़ा, उन्हें निकालना चाहिए था मंत्रालय से। और दूसरी चीज़, वहाँ के लोग बड़े इसमें डाउट में और डर में है कि, कि किस तरह के हम शहर में जी रहे हैं। जैसे अभी मैं भी Mumbai में था, वहाँ पर हम काम कर रहे हैं, लेकिन पुलिस प्रशासन देखो या सरकार देखो, रोज़ कुछ ना कुछ नई न्यूज़ निकल के आती है। हमारा देश इतना बड़ा देश है लेकिन अलग अलग राज्य हैं, लेकिन Mumbai में Maharashtra में ऐसा क्यों हो रहा है कि रोज़ कुछ ना कुछ इस तरह के लूप पॉइंट्स हैं। और वहाँ की जो सरकार है वो खुद ही नहीं समझ पा रही है कि हम क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं। अब आप एक चीज़ देखिए, एक Param Bir Singh जैसा इंसान, आईपीएस ऑफिसर, वहाँ का पुलिस कमिश्नर, अगर वो ऐसा आरोप लगा रहा है, उसके बाद अगर इतना डिले होता है, uddhav thackeray कोई एक्शन नहीं लेते, वहाँ की सरकार कोई एक्शन नहीं लेती अपने होम मिनिस्टर पर, तो ये बड़ा दुख की बात है। इसका मतलब कहीं ना कहीं आप भी इसमें इन्वॉल्व हैं, क्योंकि देखिए कोई चलता फिरता आदमी नहीं है। अगर एक होम मिनिस्टर एक पुलिस कमिश्नर से बोलता है मुझे सौ करोड़ रुपए हर महीना चाहिए तो उगाई करके दे, और उसका रास्ता ही बताता है। वो ये बोलता है कि भाई आप एक काम करिए, सत्ताईस सौ यहाँ पे मान लीजिए बार हैं, रेस्टोरेंट बार हैं, आप वहाँ से तीन तीन लाख रुपये लीजिए, यहाँ से लीजिए, आप रास्ता भी दिखा रहे हैं। यानी किस तरह का आप राज्य चलाना चाहते हैं, इस तरह से देश चलेगा। लेकिन देखिए आज से पहले हम देखते हैं साठ सत्तर साल से जो होता है वो होता है, लेकिन अब जब से सेंटर में BJP सरकार आई है, जब से बहुत चीज़ों पर हमें रोक लगी और इस तरह की चीज़ें अब मुश्किल हैं, पहले बहुत खुला होता आया था। तो ये Param Bir Singh बच नहीं पाएंगे, और Param Bir Singh जो अपना Anil Deshmukh जी बच नहीं पाएंगे। अगर उन्होंने इस्तीफा दे दिया उसके बाद भी उसका कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि बॉम्बे हाई कोर्ट ने बोला है कि वहाँ पे इंक्वायरी होनी चाहिए और इंक्वायरी होगी, सब चीज़ें सामने आ जाएंगी।
सवाल यहाँ पर यह भी उठता है कि जिस तरीके से चीज़ें एलिगेशन लगाए थे Param Bir Singh ने, Param Bir Singh ने कहा था कि Anil Deshmukh Sachin Vaze से सौ सौ करोड़ रुपए की उगाही कराते थे। Maharashtra के जो होम मिनिस्टर हैं वो सारा पैसा आपस में बांटते थे, अपने पास रखते थे। इस बात का खुलासा भी होना बड़ा ज़रूरी है।
सारा पैसा खुद रखना ये मुझे नहीं लगता कि पॉसिबल है। इसमें कहीं ना कहीं सरकार भी इन्वॉल्व है और हो सकता है चीफ मिनिस्टर भी इन्वॉल्व हो, क्योंकि uddhav thackeray ने जिस तरह से बड़ा सॉफ्टली लिया इस बात को, उस पर कोई एक्शन नहीं लिया, कोई कार्रवाई नहीं करी। वहाँ पे अब देखें आप, कोई कोर्ट में जा रहा है, कोर्ट से हमें कहना पड़ रहा है कि भाई इस पर सीबीआई इंक्वायरी होनी चाहिए। आज जैसी सीबीआई इंक्वायरी के आदेश आते हैं तो आप इस्तीफा दे देते हो। अगर आप में ज़रा से भी मतलब एक शर्म लिहाज होती है, आप पहले दिन इस्तीफा देते हैं, आप बोलते हैं नहीं मैं, मैंने कोई गलत काम नहीं करा, आप पहले इंक्वायरी कराइए और जिस दिन मुझे लगेगा कि मैं मतलब क्लीन चिट मिल जाएगी उस वक्त मैं दोबारा शपथ लूँगा। और ऐसा होता है, कई बार हमने ऐसा देखा है कभी किसी बड़े इंसान पे कोई आरोप लगता है तो उसमें वो नैतिक जिम्मेदारी समझ के अपनी इस्तीफा दे देता है कि भाई मेरे पे इंक्वायरी कर दो, तो दूध का दूध पानी का पानी हो ही जाएगा। और वैसे भी दूध का दूध पानी का पानी क्या होगा, ये तो सब जग जाहिर है कि ये लोग गलत हैं, ये इन्वॉल्व हैं। और जो इनकी अगाड़ी सरकार जो बनी हुई तीन तीन सरकारों की, इसमें कोई दूध का दूल्हा नहीं है। चाहे आप NCP देख लो, Congress देख लो या अपना अपने Shivsena वो देख लो, ये सब मिलजुल के चल रहा है। तो और ये पैसा मुझे लगता है सब डिस्ट्रीब्यूट होता होगा ऊपर से नीचे।
होम मिनिस्टर जिस तरीके की बात इस्तीफा दिया तो उन्होंने कहा कि नैतिक आधार पे मैं इस पद पर नहीं रह सकता। भाजपा की तरफ से ये सवाल उठाया जा रहा है कि अब uddhav thackeray की नैतिकता कहाँ है?
नहीं, uddhav thackeray की नैतिकता कहीं नहीं है। वो, वो उन्हें पता है कि वो सरकार वो इस्तीफा देंगे नहीं। वो जब भी जब उनको वहाँ की जो जनता है वो ही उखाड़ के फेंकेगी तो उखाड़ के फेंकेगी। और मुझे लगता है वहाँ पे या तो मतलब दोबारा वहाँ के राष्ट्रपति शासन लग जाना चाहिए या इलेक्शन दोबारा कराने चाहिए। क्योंकि देखिए, अगर आपको पहले भी पूर्ण बहुमत तो आपको मिली नहीं थी, आपने कैसे सरकार बनाई है पूरे देश को पता है, है ना। आपके कोई आपकी विचारधारा मेल नहीं खाती है दूसरी पार्टियों से, फिर भी आपने सरकार बना ली और अब भी आपके आपस में मनमुटाव चल रहे हैं। अब आप देखें शुरू शुरू क्या था, वो NCP या Congress हो बड़ी शांत बैठी रहती थी, इनसे कोई इनके आपस में कोई लड़ाई झगड़ा कुछ नहीं होता था। लेकिन अब आप देखें नीचे कुछ ना कुछ निकल के आने लगी न्यूज़, यानी जो Sharad Pawar हो या Congress हो, इनकी उनसे बन नहीं रही है और आपस में लॉकडाउन को लेके भी और ये जो कर्फ्यू चल रहा है उसमें भी इनके आपस में मनमुटाव चल रहा है। इसका मतलब कहीं ना कहीं जो विचारधारा का जो इनका जो डिफरेंस था वो अब सामने आने लगा है। तो ये ज़्यादा दिन ये चल नहीं पाएंगे, पाँच साल मुझे नहीं लगता है कि कंप्लीट कर पाएंगे।
जैसा कि मैंने शुरुआत में कहा कि आपका भी ज़्यादातर काम Maharashtra में है और Maharashtra के नागरिक भी हो आप, तो यहाँ पर एक सवाल ये भी उठता है कि जितनी भी चीज़ें चल रही हैं आज Maharashtra में, उसको लेकर वहाँ के जो सीएम है वो चुप्पी साधे बैठे हैं, जनता त्राहिमाम कर रही है, तो फिर सरकार के कानों पे जूं क्यों रेंग रही?
इसलिए रहेंगे क्योंकि इन्होंने कभी सरकार चलाई नहीं है, इन्हें पता ही नहीं कि एक जो अगर हेड ऑफ द स्टेट की जो जिम्मेदारी क्या होती है। इन्हें लगता है कि जो है ठीक है जो हो रहा है कोई ना कोई बोलता रहता है, हमारा कोई क्या कर लेगा, लेकिन इन्हें ये नहीं पता एक पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष होना और एक सरकार का हेड मतलब चीफ मिनिस्टर होना किसी स्टेट का, उसमें बहुत फ़र्क होता है। अगर आप पे कोई आरोप लग रहा है या आपके स्टेट में कोई ऊपर नीचे कुछ इस तरह की अगर घटनाएं हो रही हैं या कोई आरोप लग रहा है किसी पे होम मिनिस्टर पे, तो आपको एक तो फ्रंट पे आके उस पर इनिशिएटिव लेना चाहिए। दूसरा, ये ऐसी नौबत क्यों आई कि Anil Deshmukh को आज इस्तीफा देना पड़ा? आपको uddhav thackeray को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहना चाहिए था कि हम जो है पूरी इंक्वायरी हम कराएंगे, कोर्ट के आदेश के बाद तो इंक्वायरी हो ही जाएगी सीबीआई की। मजा तो जब था जब uddhav thackeray बोलते सीबीआई इंक्वायरी होगी और जो भी अगर कोई गलत है तो इस पर वो करेंगे, फैसला लेंगे क्या करना है। लेकिन ऐसा हो नहीं सकता, इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि ये पैसा मैंने आपको बोला जो सौ करोड़ है ये सब डिस्ट्रीब्यूट होता है, सब में बढ़ता है। तो इन्होंने कोशिश करी पहले बचाने की, कोर्ट के आदेश के बाद ये लोग, और अब भी देखें uddhav thackeray की तरफ से कोई इसमें कोई इसमें वो उनका बयानबाजी नहीं आ रही है, कोई प्रेस रिलीज नहीं है, कुछ नहीं है। हाँ, वो कर्फ्यू पे बोलेंगे, लॉकडाउन पे बोलेंगे, लेकिन इस पे नहीं बोलेंगे, इसलिए क्योंकि चोर की दाढ़ी में तिनका। इनको पता है सीबीआई जो इनके हाथ में तो है नहीं, और जो भी दूध का दूध है वो पानी का पानी, वो सब हो जाएगा।
अच्छा, यहाँ पे सवाल ये भी उठता है कि एक तरफ आईपीएस अधिकारी यानी कि Param Bir Singh एलिगेशन लगाते हैं वहाँ के होम मिनिस्टर के ऊपर, और दूसरी तरफ अगर Sachin Vaze को देखें तो Sachin Vaze की तरफ से भी तमाम तरीके की चीज़ें निकल निकल कर सामने आ रही हैं। जनता ये कह रही है कि Maharashtra में अभी जो हालात बने हुए हैं उसके मद्देनज़र वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं उनको इस्तीफा दे देना चाहिए। आप भी वहाँ के नागरिकों, आप क्या कहना चाहोगे वहाँ के चीफ मिनिस्टर के लिए?
बिल्कुल इस्तीफा दे देना चाहिए और आज ही दे देना चाहिए। देखिए, एक अच्छा मैसेज जाएगा, जैसे Anil Deshmukh ने इस्तीफा दिया तो ये भी इस्तीफा दे दें। और उसकी बहुत सारी वजह है। एक तो आप सरकार नहीं चला पा रहे हो। अगर आप कोरोना की स्थिति देखें तो सबसे बुरे जो हालात हैं इस वक्त Maharashtra में और Mumbai में है। तो जब आप देखें एक देश की आर्थिक राजधानी, इकोनॉमिक कैपिटल, अगर उसका इतना बुरा हाल है, स्थिति है, वहाँ पर ना सरकार अपना काम कर पा रही है, ना पुलिस प्रशासन अपना काम कर पा रहा है, ना लॉकडाउन में आप जो कोरोना इतनी बड़ी महामारी में आप जनता के ख्याल नहीं रख पा रहे हो, इतने केसेज रोज आ रहे हैं, तो इसका मतलब हर तरह से फेल हो चुके हो। तो इसकी वजह से आप इस्तीफा दे दो तो कम से कम थोड़ी बहुत जो आपकी रिस्पेक्ट है वो आपकी रह जाएगी। तो आपको इससे पहले कि आप वहाँ पे राष्ट्रपति शासन लगे, आपको जनता उखाड़ के फेंक दे, आपको खुद ही रिजाइन दे देना चाहिए।
आरपीआई के नेता रामदास अठावले ने भी कहा है कि Maharashtra में जो व्यवस्था बनी हुई है, उन्होंने चिट्ठी भी सौंपी है वहाँ के भगत सिंह कोश्यारी जी को। उन्होंने कहा है कि Maharashtra में राष्ट्रपति शासन लगना चाहिए। आपका क्या कहना है इस बात?
बिल्कुल, आप देखें, अगर एक अपना रामदास अठावले जी जो सेंटर में ऑलरेडी BJP के साथ मिलकर काम करते हैं और एक अच्छे कैबिनेट मिनिस्टर हैं, अगर वो ऐसी बात कह रहे हैं, मैंने आपको ही बोला, ये जो चाहे Param Bir Singh हो चाहे अपने रामदास अठावले जी हो, ये कोई चलते फिरते लोग नहीं है, ये एक बड़े संवैधानिक पद पर बैठे हुए लोग हैं। अगर ये लोग ऐसी बात कह रहे हैं, इसका मतलब वहाँ पर स्थिति कितनी गंभीर होगी, इसका हमें सोचना चाहिए। और अपने वहाँ के गवर्नर हैं, हमारे ऑनरेबल गवर्नर हैं, उनको जल्द से जल्द राष्ट्रपति शासन लगाना चाहिए, क्योंकि स्थिति और बिगड़ती जा रही है Maharashtra की। इससे पहले कि हालात और बेकाबू हो जाएँ तो उसका कड़ा एक्शन लेना चाहिए।
Param Bir Singh को लेकर भी सवाल उठ रहा है कि अगर Param Bir Singh आज इस तरीके के एलिगेशन लगा रहे हैं और उन्हीं एलिगेशनों के चलते आज बॉम्बे हाईकोर्ट ने भी कह दिया है कि इस सारे मामले की सीबीआई इंक्वायरी हो, तो इससे पहले क्यों नहीं बोले थे Param Bir Singh? आखिरकार जब उनका ट्रांसफर किया गया तभी इन्होंने ये बात क्यों रखी जनता के सामने?
देखिए, ये तो बात है कि उन्हें पहले ही बोलना चाहिए था, लेकिन हम ये भी होता है कि देर से आए दुरुस्त है। कई बार क्या होता है, प्रेशर बहुत होता है। अगर एक आईपीएस अधिकारी है लेकिन उसके पीछे अगर हम देखें होम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर की बात है तो उसके खिलाफ बोलना इतना मुश्किल नहीं होता है, बहुत मुश्किल बात है, मतलब इतना आसान काम नहीं है। तो ठीक है, उनका ट्रांसफर हुआ उसके बाद बोले, पहले उन पर भी कई एलिगेशन लगते हैं, लेकिन फिर भी हमें उनका स्वागत करना चाहिए। चलो कि उसके बाद भी वो चाहते तो नहीं बोलते तो हम उनका क्या कर लेते, इसी बहाने परतें खुलेंगी और कई और ऐसे वो जो वहाँ पर जो गलत काम चल रहे थे सरकार के अंदर या पुलिस प्रशासन के अंदर, वो सब धीरे धीरे सीबीआई इंक्वायरी में सामने आएंगे।
सीबीआई इंक्वायरी में तो अब जब Anil Deshmukh के कैमरों की जांच होगी क्या उनमें कुछ निकल कर आएगा? क्योंकि इससे पहले Param Bir Singh ने भी जांच की मांग की थी, उन्होंने कहा था कि Anil Deshmukh के घर के जो कैमरे हैं वो चेक होने चाहिए। क्या वो सारी चीज़ें डिस्ट्रॉय कर दी गई होंगी या फिर अभी तक ऐसे टेस्ट मिलेंगी चीज़ें?
नहीं, ऐसे मिलेंगी ये तो मुश्किल है, डिस्ट्रॉय कर दी गई होंगी, लेकिन उसमें भी कई चीज़ें होती हैं कि शायद कुछ रिकवर हो जाए जब वो डेटा जो जो सीबीआई करेगी, लेकिन उसमें कई चीज़ें होनी चाहिए। अगर अपना Param Bir Singh बोल रहे हैं तो वैसे भी अगर वो नहीं भी बोलेंगे तो वो सीबीआई जो बच्ची तो है नहीं, उन्हें पता है कहाँ पे कैसे इंक्वायरी करनी है, तो Param Bir Singh सीबीआई को ना सिखाएँ कि कैसे इंक्वायरी करनी है, बस अपना जो भी है वो सीबीआई अपने हिसाब से देख लेगी।
आदित्य ठाकरे को लेकर भी सवाल उठ रहे हैं कि आदित्य ठाकरे को लेकर एक तरफ तो वहाँ के जो होम मिनिस्टर हैं वो ये कह रहे हैं घर में हो क्वारंटीन में था, और दूसरी तरफ खबरें ये निकल कर आ रही हैं कि 26 तारीख को आदित्य ठाकरे ने भी मीटिंग की थी पुलिस के बड़े अधिकारियों से सुरक्षा को लेकर। क्या पद है, क्या अधिकार है आदित्य ठाकरे का इस तरीके की मीटिंग करने का?
देखिए, आदित्य ठाकरे का कोई इसमें अधिकार नहीं है, क्योंकि वो जो जो उनके पास मंत्रालय उन्हें उसकी जिम्मेदारी संभालनी चाहिए। वो कोई ना तो होम मिनिस्टर है चीफ मिनिस्टर है, लेकिन वही बात है ना कि जब उन्होंने कभी सरकार चलाई नहीं है, उन्हें कुछ वहाँ का अंदाज़ा नहीं है। सब जैसे कि ऐसा लगता है फैमिली होती है ना कि जैसे परिवार में हाँ भाई आप जब चीज़ से चाहो मिल लो, जो चाहे आदेश दे दो वो कर लो। और आदित्य ठाकरे तो बेचारे चीफ मिनिस्टर बनने के सपने देख रहे थे, तो अब उन्हें लगता है कि शायद वो उस हिसाब से चल रहे होंगे, लेकिन उन्हें समझना चाहिए कि वो बच्चे हैं और अपने हिसाब से जो जो उन्हें एक मंत्रालय मिला वो उसकी जिम्मेदारी संभालें तो ज़्यादा बढ़िया है।
तमाम तरीके की चीज़ें सरकार में से निकल कर आ रही हैं। हाई कोर्ट ने भी कहा है कि जितने भी एलिगेशन लगाए गए हैं वो गंभीर मुद्दा है, इन पर जांच होनी चाहिए। पर एक तरफ Shivsena की तरफ से अभी तक ये कहा जा रहा था कि भाजपा हमारी सरकार को गिराने के लिए इस बार परपंच रच रही है। आप क्या कहेंगे Sanjay Raut?
देखिए, भाजपा गिराने के लिए क्या कर रही है? जब जो अगर आपका Anil Deshmukh अगर 100 करोड़ रुपए की मतलब उगाही कर रहा है, इसमें भाजपा ने थोड़ी उसे आदेश दिया है कि भाई तू 100 करोड़ की उगाही कर। फिर अब Param Bir Singh जो है वो कोई भाजपा के कहने पे तो आरोप लगा नहीं रहे हैं, और आरोप लगाएंगे तो कल को अगर उसमें क्लीन चिट मिलती है तो Param Bir Singh का क्या होगा? तो इतने बड़े आरोप ऐसे ही लगते हैं। और दूसरी चीज़ ये, अगर आप गलत कर रहे हो तो आप पे दूसरी जो सेंटर है उसकी जिम्मेदारी है कि वो आप पे इंक्वायरी करे और आपको हटा के उखाड़ के फेंके, इसमें कोई साजिश की बात नहीं है। और देश के एक इतने बड़े स्टेट में, Maharashtra में, देश की आर्थिक राजधानी Mumbai में अगर इस तरह के काम हो रहे हैं तो उसमें कोई चुप नहीं बैठ सकता। और अगर उन्हें BJP को उखाड़ के फेंकना होता कब का राष्ट्रपति शासन लग जाता है। इन्हें समझना चाहिए, आपको बहुत मौका दिया, लेकिन आप वहाँ की स्थिति day by day day by day बहुत ख़राब होती आ रही है और अब इससे ज़्यादा आप सर्वाइव नहीं कर पाओगे, आपको खुद ही छोड़ देना चाहिए।
धन्यवाद।